Good morning guys, आज डे 16 है मेरे DIABETES REVERSAL JOURNEY का और अभी तकरीबन 1:30 बज गया है। आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं 1:30 बजे ब्लॉगिंग क्यों शुरू कर रहा हूँ। तो दोस्तों, मैं सुबह तो उठ गया था जल्दी, लेकिन ब्लॉग करने का बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा था। बहुत ही ज़्यादा सुस्ती लग रहा था और सुबह उठ के मेरा तबीयत थोड़ा सा ख़राब हो गया था। मेरे को एक्चुअली एलर्जिक रिएक्शन होता है, तो सुबह उठ के बहुत ज़्यादा छींक वगैरह शुरू हो गया था, तो बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा था। तो मैंने सुबह उठ के चाय पी लिया था। और शायद आप लोग ये जानना चाहते हैं कि मैंने आज नाश्ते में क्या किया। तो नाश्ते में मैंने 2 स्लाइस ब्रेड और आधा बन, बस यही खाया और कुछ मन नहीं कर रहा था। अंडा खाने का बिल्कुल भी आज मन नहीं कर रहा था। चाय पिया और मैं फिर थोड़ा देर के लिए सो गया। थोड़ा देर सोया 1-2 घंटा, तो फिर मेरे को अभी थोड़ा सा बेटर फील हो रहा है। लेकिन आज मैं ज़्यादा ब्लॉग नहीं करूँगा, बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा है और काफ़ी लेथर्जिक फील हो रहा है। मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि जब भी आप एक लो कार्ब डाइट फॉलो करेंगे तो आपको कमज़ोरी बहुत ज़्यादा लगेगा, क्योंकि ये ट्रांजिशन फेज़ में जब आप जाते हैं तो एनर्जी लेवल काफ़ी कम हो जाता है। तो आज वैसे ही हो रहा है मेरे साथ, मेरा एनर्जी लेवल बिल्कुल कम है। और आप देख सकते हो कि मैं साइकिलिंग करने भी नहीं गया, गोल्फ खेलने नहीं गया, कोई एक्सरसाइज नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि सुबह उठने का मन ही नहीं कर रहा था। बहुत ज़्यादा कमज़ोरी लग रहा है। आप लोग को भी शायद ऐसा फीलिंग आता होगा कभी-कभी, लेकिन मैं आप लोग को बता दूं कि ये सिर्फ़ और सिर्फ टेम्पररी है। इसी फेज़ में लोग गिव अप कर देते हैं। अगर आपने भी गिव अप कर दिया तो फिर DIABETES REVERSAL आप भूल जाओ, नहीं कर पाओगे। ये सारे टेम्पररी फेज़ होते हैं, इससे आप बाहर निकलोगे, आपको ये झेलना पड़ेगा। मैंने भी बहुत दिन झेला था और आप दोबारा आप लोग को इस प्रोसेस में जब दिखा रहा हूँ तो मैं फिर वही चीज़ सारे चीज़ झेल रहा हूँ। लेकिन सच मानिए कि अगर आपने ये सारे फेज़ झेल लिया तो इसके आगे आपकी एनर्जी लेवल दुगना होने वाला है। अभी तकरीबन 12 बज गया है और आज मैंने बिल्कुल भी ब्लॉगिंग नहीं किया है। तो आप लोग को अभी बता देता हूँ कि आज का दिन मेरा पूरा कैसे रहा। तो दोस्तों, जब मैं सुबह उठा तो आपने देखा कि मेरा तबीयत ठीक नहीं था, बिल्कुल भी ब्लॉग करने का मन नहीं कर रहा था। सुबह उठ के मैंने चाय पिया, 2 स्लाइस ब्रेड खाया, आधा पीस बन का खाया, तो वो मेरा नाश्ता था। इनफैक्ट आज बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा था, बहुत ज़्यादा लेथर्जिक लग रहा था, बहुत ज़्यादा कमज़ोरी लग रहा था, मांसपेशी में दर्द हो रहा था। ऐसा लग रहा था कि जो ट्रांजिशन फेज़ है, क्योंकि इतना दिन से मैंने कार्बोहाइड्रेट बहुत ही ज़्यादा कम कर दिया था, तो ये फेज़ आता है आपके लाइफ में।
और आज तकरीबन 15 दिन ख़त्म हो गया है, तो मैंने एक चीट डे ले लिया है। तो एक चीट डे बहुत ज़रूरी है। काफ़ी लोग मेरे से पूछते हैं कि चीट डे ले सकते हैं क्या? बिल्कुल ले सकते हैं चीट डे, लेकिन चीट डे आप हर दिन हर हफ्ते नहीं ले सकते। आपको चीट डे महीने में 2 बार अलाउड है, आप 2 बार ले सकते हैं। 14 दिन 15 दिन बाद आप एक बार चीट डे कर सकते हैं। और आज मैंने भी चीट डे किया, तो आपने देखा मैंने प्रोटीन बिल्कुल भी नहीं लिया, मैंने बिल्कुल हाई कार्ब डाइट लिया। तो सुबह से मेरा हाई कार्ब डाइट था। उसके बाद लंच में मैं क्या किया वो बता देता हूँ। लंच में मैंने ओट्स ऑमलेट लिया। ओट्स को पीस के उसका पाउडर फॉर्म में बना के उसके बाद उसमें अंडा डाल के ओट्स ऑमलेट बनाया मैंने। उसका एक ऑमलेट मैंने खाया था, वो मेरा लंच था। और एक रोटी भी खाया था, थोड़ा सब्जी भी खाया था। तो वो बेसिकली लंच था। उसके बाद फिर मैंने थोड़ा बहुत एडिटिंग किया, जो आप लोगों ने 8 बजे वीडियो देखा वो एडिटिंग किया। उसके बाद मैं फैमिली के साथ थोड़ा बाहर चला गया, कुछ काम था। काम करने के बाद बाहर बहुत ज़्यादा ह्यूमिड था, बहुत गर्मी था और बेटे को आइसक्रीम खाने का मन कर रहा था। तो बेटे ने 2 आइसक्रीम खाया, मैंने भी 2 आइसक्रीम खाया, वाइफ ने भी एक आइसक्रीम खाया और हम कुछ आइसक्रीम्स लेके भी आ गए थे। और काफ़ी लोग मेरे से पूछते हैं कि क्या हम ड्रिंक पी सकते हैं, ड्रिंक ले सकते हैं। जी हाँ, आप जिस दिन चीट डे करेंगे उस दिन आप बिल्कुल ले सकते हैं। तो आज मेरा भी चीट डे था, तो मैंने भी एक बियर पी लिया। मैं आप लोग के साथ बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होना चाहता हूँ और मैं बताना चाहता हूँ कि मैंने अपने डायबिटीज़ कैसे रिवर्स किया। तो हाँ, मैंने एक बियर पिया, ज़्यादा नहीं पिया, एक ही बियर पिया मैंने। तो इसलिए मैं ड्रंक नहीं हूँ, मैं होशो हवास में हूँ। और मैं आप लोग को रिकमेंड करूँगा कि आप लोग ड्रिंक जो करेंगे बहुत ही लिमिट में करिए। लिमिट में करेंगे तो कोई नुकसान नहीं है। तो आज का एक लेसन मैं आप लोग को देना चाहता हूँ, जो मैंने अपने कॉलेज टाइम में सीखा, जो मैंने अपने फार्माकोलॉजी किताब में पढ़ा था, और वो है कि poison in small amount acts like medicine and medicine in large amount acts like poison. इसका मतलब यही है कि अगर आप पॉइजन को भी स्मॉल अमाउंट में लेंगे, थोड़े मात्रा में लेंगे, तो वो मेडिसिन के जैसा काम करेगा, और अगर आप मेडिसिन को बहुत मात्रा में लेंगे तो वो भी पॉइजन की तरह काम करेगा। कहने का तात्पर्य ये है कि जैसे बियर है या फिर विस्की है, अल्कोहल है, ये एक पॉइजन जैसा ही है, आपके लीवर को डैमेज करता है। लेकिन अगर आप लिमिटेड अमाउंट में लेंगे तो आपको कोई हानि नहीं करेगा। मॉडरेट अमाउंट में कभी-कभी ओकेशनली लेते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और मेडिसिन यानी कि जो दवाई है वो आप रोज़ाना लेंगे तो वो पॉइजन की तरह काम करेगा, आज नहीं तो कल उसका कोई ना कोई साइड इफ़ेक्ट ज़रूर होगा। तो अगर आपको डायबिटीज़ है तो आपको कोशिश करनी चाहिए कि एक लाइफस्टाइल चेंज करें, डायबिटीज़ रिवर्स करने की कोशिश करें और दवाई जितनी जल्दी हो सके उसको बंद रखें। आप अगर लाइफस्टाइल चेंज करेंगे तो आप अपना शुगर लेवल को बिल्कुल कम कर सकते हैं। तो ये लेसन मैं आप लोग को देना चाहता था। मैंने सीखा है ये अपने कॉलेज टाइम में, अपने किताब में लिखा था। तो आप लोग भी इसको ज़रूर समझिए और अपनाइए, इसको अपने लाइफ में ज़रूर इस्तेमाल करिए। एक बार फिर से दोहरा देता हूँ, poison in small amount acts like medicine and medicine in large amount acts like poison. अगर आपने इस चीज़ को समझ लिया तो आपको लाइफ में कभी भी कोई दिक्कत नहीं होगा। तो चीट डे भी आप कर सकते हैं, आप दारू भी पी सकते हैं, लेकिन ओकेशनली कितना पीना है मैंने आपको बता दिया। जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैंने सिर्फ एक बियर पिया है, तो अगर आप एक बियर पियेंगे, एक या दो ड्रिंक लेंगे तो वो कोई हानि नहीं करेगा। इनफैक्ट बहुत सारे स्टडीज़ में ये देखा गया है कि अगर आप मॉडरेट ड्रिंकिंग करते हैं, यानी कि एक पैग लेते हैं, एक पैग यानी कि 60 ml अगर आप रोज़ लेते हैं तो आपका ब्लड सर्कुलेशन बहुत अच्छा हो जाता है, आपके हार्ट के लिए बहुत अच्छा है, आपके ब्लड सर्कुलेशन के लिए बहुत अच्छा है। मैं ये नहीं कह रहा कि अगर आप लोग दारू नहीं पीते हैं तो आप आज से ही पीना शुरू कर दीजिए, बिल्कुल भी नहीं। अगर आप लोग नहीं पीते हैं तो कभी भी मत पीना, लेकिन जो लोग पीते हैं और अगर अपने आप को कंट्रोल कर सकते हैं, उनका will power बहुत अच्छा है, तो वो एक ड्रिंक बिल्कुल ले सकते हैं। एक ड्रिंक का मतलब होता है 60 ml। अगर आप 60 ml रोज़ भी लेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ज़्यादातर लोग जो है वो 60 ml में रुक नहीं सकते हैं, वो बहुत ज़्यादा ले लेते हैं। तो प्लीज़ अगर आप लोग ड्रिंक करते हैं तो एक ड्रिंक से ज़्यादा ना ले, एक ड्रिंक बिल्कुल अलाउड है और एक ड्रिंक लेके भी आप अपना डायबिटीज़ रिवर्स कर सकते हैं। और अगर आप चीट डे करते हैं तो चीट डे में आप 3 ड्रिंक के आसपास ले सकते हैं। जब मैं 3 ड्रिंक की बात करता हूँ, 3 यूनिट्स की बात कर रहा हूँ बेसिकली, वो 3 स्मॉल पैग है, 3 स्मॉल पैग यानी कि 30 ml, तो आप 90 ml तक चीट डे के दौरान ले सकते हैं और तब भी आप अपना डायबिटीज़ रिवर्स कर सकते हैं। तो गाइज़ उसके बाद मैंने एक मूवी देखा, बहुत दिन बाद आज एक मूवी देखा, इनफैक्ट टीवी देखा, आप समझ लीजिए टीवी देखना मैंने बिल्कुल ही छोड़ दिया है। और वो मूवी था तूफ़ान। बहुत ही अच्छा मूवी है, इंस्पिरेशनल मूवी है, मुझे बहुत अच्छा लगा। आप लोग भी अगर देखना चाहते हैं तो Amazon में देख सकते हैं, Amazon prime में वो मूवी कल ही रिलीज़ हुआ है, तो आप देख सकते हैं। फरहान अख्तर का वो मूवी है, बहुत ही बेहतरीन कलाकारी किया है उन्होंने, बहुत अच्छा लगा मुझे देख के। और मुझे इस तरह के मोटिवेशनल मूवीज़ बड़े अच्छे लगते हैं। जब भी मैं वो मूवीज़ देखता हूँ तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं और मुझे भी लगता है कि मुझे कुछ करना है लाइफ में। तो आप लोग ज़रूर वो मूवी देखें अगर आप लोगों ने नहीं देखा है। उसके बाद मैंने अपना डिनर किया। डिनर में आज क्या किया, डिनर में जो लंच में किया था वही डिनर था, ओट्स ऑमलेट। मैंने एक ओट्स ऑमलेट बचा के रखा था तो एक ओट्स ऑमलेट लिया था और जो मैंने एक बियर पिया था उसके साथ मैंने थोड़ा बहुत मूंगफली लिया था। तो काफ़ी अच्छा खासा खा लिया था, मूंगफली बहुत सारा खा लिया था। जब भी आप मूंगफली खाते हैं तो आप रुक नहीं सकते। तकरीबन मुझे लगता है कि 100 ग्राम मूंगफली तो मैंने खा लिया होगा। तो कैलोरीज तो काफ़ी अच्छा खासा मैंने ले लिया है, क्योंकि मूंगफली भी खाया, उसके बाद आइसक्रीम भी खाया, ब्रेड भी खाया, तो अच्छा खासा कैलोरीज मैंने ले लिया है। और कार्बोहाइड्रेट भी मुझे लगता है कि तकरीबन 150 से 200 ग्राम कार्बोहाइड्रेट भी खाया होगा। तो गाइस अभी 12 बज चुका है, मैं बहुत ज़्यादा थक गया हूँ। कई बार आपके लाइफ में ऐसे आएंगे जब आप एक DIABETES REVERSAL JOURNEY में होंगे, एक लो कार्ब डाइट फॉलो करेंगे तो आप बहुत ज़्यादा लो फील करेंगे। घबराना नहीं है, हारना नहीं है, थकना नहीं है। आप एक चीट डे मना लीजिए और उसके बाद फिर से आप शुरू हो जाइए। तो कल से मैं फिर ब्लॉगिंग शुरू करूंगा एक नए जोश के साथ, नए एनर्जी के साथ, और फिर एक लो कार्ब डाइट फॉलो करूंगा। और यही मैं करता था अपने DIABETES REVERSAL के दौरान। तो उम्मीद करता हूँ इस ब्लॉग से भी आपको कुछ ना कुछ सीखने को ज़रूर मिला होगा। तो इस ब्लॉग में इतना ही, मैं मिलूँगा आप लोगों से एक नए ब्लॉग के साथ। तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। इस ब्लॉग को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।